शिक्षक भर्ती गलत प्रश्न हल करने वाले अभ्यर्थी को मिलेगा एक अंक। क्या ऐसा पहली बार हुआ है कि प्रश्न का गलत जवाब देने पर भी नंबर मिले? ऐसा आखिर क्यों हुआ, क्या रहा इसका कारण, जानने के लिए वीडियो शुरू से लेकर अंत तक देख लेना। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो गाइज, सुप्रीम कोर्ट ने उत्तर प्रदेश के प्राथमिक स्कूलों में उनहत्तर हजार शिक्षकों की भर्ती के दौरान एक गलत प्रश्न के विवाद का अंत करते हुए कहा कि सवाल को हल करने वाले अभ्यर्थियों को एक अंक मिलेगा। जस्टिस के एम जोसेफ और जस्टिस ऋषिकेश राय की पीठ ने इलाहाबाद हाईकोर्ट के 25 अगस्त 2021 के आदेश के खिलाफ यूपी सरकार की विशेष अनुमति याचिका S A L S L P को खारिज कर दिया। 6 जनवरी 2019 को हुई शिक्षक भर्ती परीक्षा के परिणाम से असंतुष्ट अभ्यर्थियों ने परीक्षा में पूछे गए छह प्रश्नों को हाई कोर्ट में चुनौती दी थी। उनमें एक प्रश्न ऐसा था जिसके चारों विकल्प गलत थे। हाई कोर्ट ने 25 अगस्त 2021 के आदेश में पांच प्रश्नों के बारे में हस्तक्षेप करने से मना कर दिया, लेकिन कहा था एक प्रश्न जिसके चारों विकल्प गलत थे और जिन अभ्यर्थियों ने उसे हल करने की कोशिश की थी उन्हें नंबर दिए जाएंगे। शर्त यह थी कि ऐसे अभ्यर्थियों ने कोर्ट में याचिका दायर की हो और एक नंबर से फेल हो रहे हों। हाई कोर्ट के फैसले से नाखुश यूपी सरकार ने सुप्रीम कोर्ट का रुख किया। तो गाइज, इस प्रकार गलत प्रश्न का प्रश्न का गलत जवाब देने पर भी मिला अंक, ये माननीय हाई कोर्ट ने किया ऐलान और सरकार की हुई किरकिरी, क्योंकि गाइज प्रश्न के चारों जवाब ही गलत थे तो आखिरकार विद्यार्थियों का, अभ्यर्थियों का, कैंडिडेट्स का क्या कसूर था। ये तो सही किया माननीय कोर्ट ने। और गाइज, आपको कैसा लगा, क्या नंबर मिलना चाहिए था, गलती किसकी थी, सरकार की या अभ्यर्थी की? हमारे, हमें तो लगता है चैनल की तरफ से तो लग रहा है बिल्कुल क्लियर कट कि ये गलती सरकार की थी, अभ्यर्थी को फायदा मिलना चाहिए था। आप भी अपनी अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर देना, क्या नंबर मिलना चाहिए था या गलत मिला, लेकिन वास्तव में ठीक मिला। तो गाइज, आज की इस बड़ी अपडेट में फिलहाल इतना ही। जल्द मिलेंगे ऐसी ही एक नई अपडेट में, तब तक के लिए नमस्कार, वंदे मातरम।